हेलो फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे all important test for ESIC और Norcet exam. ये जो टेस्ट है इनमें से ईएसआईसी या फिर Norcet exam में या अदर जो नर्सिंग की कॉम्पिटिटिव या मेडिकल एग्जाम्स होती हैं उनमें एक या दो क्वेश्चन से ज़रूर आते हैं। सो आज हम इन सभी टेस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, कौन से टेस्ट कब किए जाते हैं। क्लास में हम लगभग 70 से 80 टेस्ट बताएंगे जो कि अलग-अलग डिजीज के दौरान किए जाते हैं। एडम टेस्ट जो कि स्कोलियोसिस डिजीज के लिए किया जाता है। एलन टेस्ट एबीजी एनालिसिस के लिए किया जाता है। एल्डिहाइड टेस्ट जो कि जो लेप्रेसी डिजीज होती है उसमें किया जाता है। फॉस्फेट टेस्ट पाश्चुराइजेशन के लिए किया जाता है। पैच टेस्ट एलर्जिक रिएक्शंस चेक करने के लिए किया जाता है। टॉर्निक्वेट टेस्ट ये डेंगू में किया जाता है। नेक्स्ट है रोदर्स टेस्ट, ये यूरिन में एसीटोन की प्रेजेंस चेक करने के लिए किया जाता है। Hay test bile salt in urine, ये यूरिन में बाइल साल्ट चेक करने के लिए यूज किया जाता है। Smith test bile pigment in urine, यदि यूरिन में बाइल पिगमेंट आ रहे हैं तो उसको चेक करने के लिए किया जाता है। Benedict test urine glucose level check करने के लिए। केविम टेस्ट सार्कोइडोसिस के लिए किया जाता है। रिन एंड वेबर टेस्ट जो कि हियरिंग, अ, टेस्ट करने के लिए किया जाता है। चेक कन्फ्रंटेशन टेस्ट जो कि हमारे सेंट्रल और पेरिफेरल विजन चेक करने के लिए किया जाता है। Jaeger's type card test near vision के लिए किया जाता है। सिचलिंग टेस्ट होता है vitamin B twelve absorption check करने के लिए। हिस्टामिन टेस्ट ये भी लेप्रेसी में किया जाता है। रोलर ओवर टेस्ट प्रीएक्लेम्पसिया जो कि एक हाइपरटेंसिव डिजीज होती है प्रेगनेंसी में, उसके लिए किया जाता है। फन टेस्ट और नाइट्राजिन टेस्ट ये एमनियोटिक फ्लूइड का लीकेज चेक करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट वाटर डिप्राइवेशन टेस्ट ये डायबिटीज इंसिपिडस में किया जाता है। ट्रेडमिल टेस्ट या फिर हम कह सकते हैं इसको स्ट्रेस टेस्ट, ये हार्ट फंक्शंस चेक करने के लिए किया जाता है। ट्रिपल टेस्ट डाउन सिंड्रोम में किया जाता है। D dimer test measuring clot formation like DVT, PE और डीआईसी इन सभी में किया जाता है। Trendelenburg test varicose vein check करने के लिए किया जाता है। फेलेन टेस्ट या टिनल टेस्ट ये कार्पल टनल सिंड्रोम में किया जाता है। नेक्स्ट है यूरिया ब्रीथ टेस्ट जो कि एच पाइलोरी चेक करने के लिए किया जाता है। जो पेप्टिक अल्सर डिजीज होती है हमारे स्टमक में, उसमें एच पाइलोरी का इन्फेक्शन होता है तो उसको चेक करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है सिक टेस्ट, ये डिप्थीरिया में किया जाता है। डिक टेस्ट स्कारलेट फीवर के लिए किया जाता है। Direct Coombs test haemolytic anaemia के लिए किया जाता है।
इशिहारा टेस्ट ये कलर विजन के लिए किया जाता है। Snellen chart test distance vision के लिए किया जाता है। वीडीआरएल टेस्ट सिफिलिस में किया जाता है। वीएमए वेनाइलिन मेंडेलिक एसिड जो कि फियोक्रोमोसाइटोमा में किया जाता है। GTT glucose tolerance test diabetes mellitus में किया जाता है। ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन जिसको बोलते हैं H B A one C, ये भी डायबिटीज मेलाइटस में किया जाता है। गोल्ड क्वांटिफेरॉन टेस्ट ये होता है ट्यूबरकुलोसिस में। तो Bengal test protein energy malnutrition में, मतलब बच्चों में प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन चेक करने के लिए बेंगल टेस्ट किया जाता है। टेंसिलोन टेस्ट, ये टेंशन नहीं टेंसिलोन टेस्ट है, ये टेंसिलोन टेस्ट है जो कि माइस्थेनिया ग्रेविस में किया जाता है। रोमबर्ग टेस्ट न्यूरोलॉजिकल फंक्शन या फिर बॉडी बैलेंस और गेट चेक करने के लिए किया जाता है। नेकिस टेस्ट होता है meningitis in children. Tzanck test होता है हर्पीज जेनाइटल और वेरिसेला चेक करने के लिए। Frei test lymphogranuloma inguinale check करने के लिए किया जाता है। विडाल टेस्ट टाइफॉइड फीवर में किया जाता है सेकेंड वीक में। विलफ्लिक्स टेस्ट टाइफॉइड फीवर के लिए किया जाता है। बोने टेस्ट या मार्शल टेस्ट स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस के टाइम किया जाता है। Binet test intelligence quotient check करने के लिए किया जाता है, जिसको बोलते हैं हम आईक्यू। यदि हमारी आईक्यू चेक करनी है इंटेलिजेंस क्यूटेंट तो उसको बिनेट टेस्ट के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है sweat chloride test cystic fibrosis में किया जाता है। हैंगिंग ड्रॉप टेस्ट कोलेरा में किया जाता है। पॉल बुनेल टेस्ट किया जाता है एप्स्टीन बार वायरस के time. Shake bubble test surfactant and fetal lung maturity check करने के लिए किया जाता है। Rubin test patency of fallopian tube, fallopian tube की पेटेंसी चेक करने के लिए रूबिन टेस्ट किया जाता है। टैप टेस्ट पिनवर्म के लिए किया जाता है। Orthotolidine test check chlorine in water, water में क्लोरीन की मात्रा चेक करने के लिए ऑर्थोटोलिडिन टेस्ट किया जाता है। DEXA scan bone metabolic disease like osteoporosis, ये चेक करने के लिए डेक्सा स्कैन किया जाता है। Heel to shin test body coordination test, मतलब हमारे जो बॉडी का कोऑर्डिनेशन है वो चेक करने के लिए हील टू शिन टेस्ट किया जाता है। हेलो टेस्ट सीएसएफ लीकेज के लिए किया जाता है। Next dexamethasone suppression test, ACT, ACTH और पिट्यूटरी एड्रिनल ग्लैंड ट्यूमर, इन सब के लिए डेक्सामेथासोन सप्रेशन टेस्ट किया जाता है। Arthrocentesis test joint inflammation and infection check करने के लिए। Holter monitoring test 24 hours ECG monitoring in dysrhythmias.
यदि इरेगुलर हार्ट रिदम्स आ रही हैं तो उसके लिए होल्टर मॉनिटरिंग टेस्ट किया जाता है ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, उसमें ईसीजी को मॉनिटर किया जाता है। नेक्स्ट है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, जिसको बोलते हैं PFT, measure lung volume and capacity, मतलब जो हमारे लंग की कैपेसिटी होती है और वॉल्यूम होता है वो चेक करने के लिए पीएफटी किया जाता है। एसजीओटी, एसजीपीटी, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं एएसटी या एएलटी, ये लीवर फंक्शन टेस्ट होता है। पैप स्मीयर टेस्ट, ये कैंसर ऑफ सर्विक्स, मतलब यदि सर्विक्स का कैंसर है किसी को तो उसके लिए पैप स्मीयर टेस्ट किया जाता है। CCT creatinine clearance test, estimated estimation of GFR, जो हमारी ग्लोमेरुलस से फिल्ट्रेशन रेट होती है वो चेक करने के लिए सीसीटी किया जाता है। Wood's light examination, superficial infection of skin. Boro ink test, ये स्केबीज और फिर यदि ईच होती है, मतलब हमारी बॉडी में कहीं खुजली हो रही है तो उसके लिए बोरो इंक टेस्ट किया जाता है। Braden scale test to measure integrity of bed sores, यदि बेड सोर्स हो रहे हैं तो उसके लिए उसकी इंटीग्रिटी मेजर करने के लिए ब्राडेन स्केल टेस्ट किया जाता है। तो ये सब थे इम्पोर्टेंट डायग्नोस्टिक टेस्ट जो कि आने वाली E S I C, Norcet या फिर अदर सी एच ओ वगैरह की जो एग्जाम्स होती हैं उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। सो आई होप आप सबको समझ आया होगा। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।